हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Educated भारत में। दोस्तों आज हम प्रथम विश्व युद्ध से रिलेटेड टॉप पच्चीस एमसीक्यूज देखने वाले हैं जो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और दोस्तों अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए ताकि आगे भी आपको ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोज़ मिलते रहें। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत कब हुई? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बी, अट्ठाईस जुलाई उन्नीस सौ चौदह को प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत हुई थी। नेक्स्ट, प्रथम विश्व युद्ध कितने वर्षों तक चला? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा भी गया है। सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा ए, चार वर्षों तक, मतलब उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह तक प्रथम विश्व युद्ध चला था। नेक्स्ट, कितने देशों ने प्रथम विश्व युद्ध में भाग लिया? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, सैंतीस, यानी सैंतीस देशों ने प्रथम विश्व युद्ध में भाग लिया था। नेक्स्ट, प्रथम विश्व युद्ध का तात्कालिक कारण क्या था? देखिए कोई भी युद्ध होता है उसका तात्कालिक कारण जो होता है ये ज़रूर ही पूछा जाता है, इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए, ऑस्ट्रिया के राजकुमार फर्डिनेंड की हत्या प्रथम विश्व युद्ध का तात्कालिक कारण रही। नेक्स्ट, ऑस्ट्रिया के राजकुमार की हत्या कहाँ हुई? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, बोस्निया की राजधानी सेराजेवो में ऑस्ट्रिया के राजकुमार की हत्या कर दी गई थी। यही तात्कालिक कारण रहा था प्रथम विश्व युद्ध का। नेक्स्ट, किन दो खेमों में प्रथम विश्व युद्ध के दौरान दुनिया बंट गई थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, मित्र राष्ट्र और धुरी राष्ट्र, इन दो खेमों में बंट गई थी दुनिया प्रथम विश्व युद्ध के टाइम पर। नेक्स्ट, धुरी राष्ट्रों का नेतृत्व किसने किया? यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए, जर्मनी के द्वारा धुरी राष्ट्रों का नेतृत्व किया था। इसके अलावा जो ऑस्ट्रिया, इटली, इन्होंने भी नेतृत्व किया था धुरी राष्ट्र की ओर से। नेक्स्ट, मित्र राष्ट्रों में कौन से देश शामिल थे? तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डी, इंग्लैंड, जापान, संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस, फ्रांस, ये सभी मित्र राष्ट्रों में शामिल थे। नेक्स्ट, गुप्त संधियों की प्रणाली का जनक कौन था? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है। सही ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा ए, बिस्मार्क। बिस्मार्क को गुप्त संधियों की प्रणाली का जनक कहा जाता है। नेक्स्ट, ऑस्ट्रिया, जर्मनी और इटली के बीच त्रिगुट का निर्माण कब हुआ? ये बहुत ही ज़्यादा जो ट्रिपल अलायंस बन गया था या त्रिगुट बन गया था, इसका निर्माण कब हुआ, किस वर्ष हुआ, ये बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा भी गया है और आगे भी पूछे जाने की पूरी संभावना है, तो आपको याद रखना है। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, अठारह सौ बयासी में ऑस्ट्रिया, जर्मनी और इटली के बीच त्रिगुट का निर्माण या ट्रिपल अलायंस का निर्माण हो गया था। नेक्स्ट, सर्बिया की गुप्त क्रांतिकारी संस्था कौन सी थी? यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बी, काला हाथ। काला हाथ सर्बिया की गुप्त क्रांतिकारी संस्था थी जिसने ऑस्ट्रिया के राजकुमार, यही वो संस्था थी जिसने ऑस्ट्रिया के राजकुमार की हत्या की थी। नेक्स्ट, अमेरिका प्रथम विश्व युद्ध में कब शामिल हुआ? ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है। सही ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा सी, छह अप्रैल उन्नीस सौ सत्रह को अमेरिका प्रथम विश्व युद्ध में शामिल हुआ था। नेक्स्ट देख लेते हैं, रूस जापान युद्ध का अंत किसकी मध्यस्थता से हुआ? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा सी, अमेरिकी राष्ट्रपति रूजवेल्ट की मध्यस्थता से रूस जापान युद्ध का अंत हुआ था। नेक्स्ट, न्यूली की संधि कब और किसके बीच हुई? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा बी, बुल्गारिया और मित्र राष्ट्रों के बीच न्यूली की संधि हुई थी। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये पूछा गया है। एक और चीज़ याद रखिए कि ये संधि कब हुई थी, तो सत्ताईस नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस को ये संधि हुई थी। इसकी डेट भी पूछी जाती है और किसके बीच हुआ है, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान जर्मनी ने रूस पर आक्रमण कब किया? इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए, एक अगस्त उन्नीस सौ चौदह को जर्मनी ने रूस पर आक्रमण किया था। नेक्स्ट, जर्मनी ने फ्रांस पर हमला कब किया? सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा सी, तीन अगस्त उन्नीस सौ चौदह। देखिए करेक्ट, ये जो जितनी भी डेट है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि पूछ ली जाती है बार बार एग्जाम में कि कब किस पे हमला हुआ है प्रथम विश्व युद्ध के दौरान, तो इसलिए इसे हमें याद रखना है। जर्मनी ने फ्रांस पर हमला तीन अगस्त उन्नीस सौ चौदह को किया था। नेक्स्ट, इंग्लैंड प्रथम विश्व युद्ध में कब शामिल हुआ? जैसे अमेरिका का शामिल होना बहुत इंपॉर्टेंट है, छह अप्रैल उन्नीस सौ सत्रह को अमेरिका शामिल हुआ, उसी प्रकार इंग्लैंड का शामिल होना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा सी, आठ अगस्त उन्नीस सौ चौदह को इंग्लैंड प्रथम विश्व युद्ध में शामिल हुआ था। नेक्स्ट, प्रथम विश्व युद्ध के समय अमेरिका के राष्ट्रपति कौन थे? बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन। सही आंसर हो जाएगा बी, वुड्रो विल्सन प्रथम विश्व युद्ध के समय अमेरिका के राष्ट्रपति थे। नेक्स्ट, इटली मित्र राष्ट्र की तरफ से प्रथम विश्व युद्ध में कब शामिल हुआ? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा ए, छब्बीस अप्रैल उन्नीस सौ पंद्रह को।
प्रथम विश्व युद्ध कब खत्म हुआ? शुरुआत कब हुई हमने सबसे पहले वो देखा, और प्रथम विश्व युद्ध खत्म कब हुआ तो ये भी हमें याद रखना है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए, ग्यारह नवंबर उन्नीस सौ अठारह को प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति हुई थी। नेक्स्ट, पेरिस शांति सम्मेलन कब हुआ? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डी, अठारह जून उन्नीस सौ उन्नीस को पेरिस शांति सम्मेलन का आयोजन किया गया था। नेक्स्ट, पेरिस शांति सम्मेलन में कितने देशों ने भाग लिया? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये पूछा गया है। करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा सी, सत्ताईस या सत्ताईस देशों ने भाग लिया था। लेकिन जो ब्रिटेन, फ्रांस और अमेरिका थे, जो संधि के शर्तें थी वो ब्रिटेन, फ्रांस और अमेरिका के द्वारा ही तय की गई थी। भले ही भाग सत्ताईस देशों ने लिया, लेकिन जो तीन मेजर कंट्रियाँ जिन्होंने मेजर रोल प्ले किया है तो वो ब्रिटेन, फ्रांस और अमेरिका है। नेक्स्ट, वर्साय की संधि कब और किसके बीच हुई? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है और आगे भी ये पूछा जाएगा क्योंकि ये संधि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा ए, जर्मनी और मित्र राष्ट्रों के बीच वर्साय की संधि हुई थी। कब हुई थी ये संधि? तो अट्ठाईस जून उन्नीस सौ उन्नीस। आपको डेट भी याद रखनी है, अट्ठाईस जून उन्नीस सौ उन्नीस को जर्मनी और मित्र राष्ट्रों के बीच एक संधि हुई थी जिसे नाम दिया गया था वर्साय की संधि। देखिए वर्साय की संधि को और भी नामों से जाना जाता है, जो पूछा जाता है इसे अपमानजनक संधि कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अपमानजनक संधि कहा जाता है, आरोपित संधि कहा जाता है और विश्वासघाती संधि कहा जाता है, क्योंकि इसमें ये जो संधि थी इसमें जर्मनी को बहुत बड़ा हिस्सा चुकाना पड़ा था, इसीलिए इसे अपमानजनक, आरोपित और विश्वासघाती संधि भी कहा जाता है। तो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि वर्साय की संधि किसके साथ हुई है, तो जर्मनी और मित्र राष्ट्रों के बीच वर्साय की संधि हुई है। कब हुई है? तो हुई है अट्ठाईस जून उन्नीस सौ उन्नीस को। नेक्स्ट, युद्ध के हर्जाने के रूप में जर्मनी से कितनी राशि की मांग की गई थी? यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन इसका हो जाएगा बी, छः अरब पचास करोड़ युद्ध के हर्जाने के रूप में जर्मनी से मांग की गई थी। तो ये भी आपको याद रखना है क्योंकि ये जो राशि मांगी गई थी ये वर्साय की संधि में ही था, तो ये पूछा जाता है बार बार, तो आपको पता होना चाहिए कि छः अरब पचास करोड़ की राशि जर्मनी से मांगी गई थी युद्ध के हर्जाने के रूप में। नेक्स्ट, लास्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में प्रथम विश्व युद्ध का सबसे बड़ा योगदान क्या था? तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बी, राष्ट्र संघ की स्थापना। कई बार पूछा जाता है कि किस युद्ध से राष्ट्र संघ की स्थापना हो गई थी, तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा प्रथम विश्व युद्ध।
यहीं पे दोस्तों हमारे पच्चीस क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अब आपसे मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।